Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में न्यू रिक्रूटमेंट की डिस्कस करने वाले हैं, जो कि वैकेंसीज निकाली गई आपकी इंडियन आर्मी से। इंडियन आर्मी से 508 आर्मी बेस्ड वर्कशॉप से वैकेंसीज आउट की गई है, जैसे कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल करने के लिए बिल्कुल एलिजिबल हैं। देखिए, जो वैकेंसीज निकाली गई है अप्रेंटिसशिप की निकाली गई है, जिसमें कि ITI candidate, diploma candidate and degree candidate यानी कि बीटेक होल्डर इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं as A N A P S and N A T S के ज़रिए। यहाँ पर बिना एग्जाम का सिलेक्शन होगा आपका मार्क्स बेसिस पे, जिसके लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी चार्ज नहीं रखा गया। आप मेल हैं, फीमेल में आप इंटरेस्टेड हैं इंडियन आर्मी में अप्रेंटिसशिप करने के लिए, सर इसमें फ़ायदा क्या होगा? तो सबसे बड़ी बात यही होती है कि अप्रेंटिसशिप आप कहीं से भी कर सकते हो, क्योंकि ऑल ओवर इंडिया में हर दिन एक न्यू न्यू रिक्रूटमेंट निकलती ही निकलती है अप्रेंटिसशिप की। लेकिन मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि इसमें बेनिफिट्स कहाँ पर होगी इंडियन आर्मी से। लेकिन एक बहुत बड़ी बात है आप सबके लिए, अपॉर्चुनिटी बहुत ही अच्छी खासी निकलती है इंडियन आर्मी से, सो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। चलिए मैं डिटेल में इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कौन कौन से लोग अप्लाई करने के लिए एलिजिबल होंगे, कौन कौन सी ट्रेड एंड ब्रांचेज अप्लाई कर सकते हैं, एज लिमिट क्या होगी, आपके कैसे अप्लाई करना है, अप्लाई करने का भी प्रोसेस बताऊंगा। तो जितने भी कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं फुल प्रोसेस बता रहा हूँ कि फॉर्म कैसे फिल करनी है, तो वीडियोस को पूरा देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी, चैनल पे अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करें SUCCESS DILIP को, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट आपको बराबर मिलती रहे। तो गाइस, ये जो नोटिस पब्लिश की गई है, एक आर्टिकल पब्लिश की गई है दैनिक जागरण की आपकी न्यूज़पेपर में, प्रयागराज जागरण है, तेरह जनवरी 2022 की ये आर्टिकल जो है पेपर में पब्लिश की गई, जो कि यहाँ पर है। इसको मैं थोड़ा बड़ा करके आपको दिखाने वाला हूँ, तो कभी ऐसा मत समझना कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन। देखिए, इस तरह की जब भी वैकेंसीज आती है तो मोस्टली जो है न्यूज़पेपर में आर्टिकल निकाल दिया जाता है, क्योंकि यूपी में अधिकतर यही होता है, यूपी राजस्थान में भी निकलती है, 510 से निकले, 512 से निकले, प्रोसेस इसी तरह का होता है, जो कि हम डिटेल में देखने वाले हैं इसे। तो चलिए मैं इससे बड़ा करके आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ, और आप चाहें तो खुद भी आर्टिकल देख लेना पेपर में। मैं अप्लाई करके दिखाऊंगा सिंपली जो नोटिफिकेशन हो रहा है। ITI अभ्यर्थियों से मांगे आवेदन, इसमें सभी कर सकते हैं। प्रयागराज 508 आर्मी बेस वर्कशॉप से इसका एक छावनी होता है बिल्कुल उसी तरह से, इसकी तरफ से ITI एनसीवीटी से पास आउट। तो देखिए एससीवीटी का जिक्र यहाँ पर नहीं किया गया है, लेकिन एनसीवीटी का जिक्र किया गया है। तो एनसीवीटी वाले अप्लाई करना, उत्तीर्ण होना चाहिए या फिर डिप्लोमा पास आउट होनी चाहिए, यानी बीटेक, बीटेक या फिर डिप्लोमा होगा, ओनली फॉर मैकेनिकल ट्रेड यहाँ पर रखा गया है। तो ये ज़रूर देख लें, मैकेनिकल ट्रेड उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को एक वर्षीय प्रशिक्षण के लिए आवेदन मांगे गए हैं। लेकिन फिर भी यहाँ पर मैं रिक्वेस्ट करता हूँ जितने भी IT diploma और बीटेक कैंडिडेट हैं, एन ए टी एस पोर्टल पे जब आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो अपना ब्रांचेज देख लेना, क्योंकि फुल यहाँ पे डिटेल ब्रांचेज का जिक्र नहीं किया गया। तो अपना ब्रांचेज आप देख लें अगर आप करना चाहते हैं। मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रिकल, ये सब की मोस्टली यहाँ पर मिल जाती है, तो आपको मिल रही है, दिखाई दे रहा है, तो ज़रूर यहाँ पर अप्लाई कर दो। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि बताया जा रहा है संस्थान की ओर से आ, जितने भी ITI वाले सुन लेना, Motor mechanic, diesel mechanic, electrician, machinist, fitter, welder, turner एवं ड्राफ्टमैन ट्रेड में। तो ड्राफ्टमैन ट्रेड, ड्राफ्टमैन सिविल और ड्राफ्टमैन मैकेनिकल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। अप्रेंटिसशिप जो प्रशिक्षण है उसके एक ईयर के लिए अप्रेंटिसशिप इनवाइट के जो नोटिफिकेशन आउट की गई है, अभ्यर्थी 22 जनवरी तक ऑनलाइन जो इसका जो फॉर्म है आप फिल कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं यहाँ पर। देन यहाँ पर एक और चीज़ करनी है, जब आप फॉर्म फिल करोगे तो उसको ऑनलाइन प्रिंट आउट करना है। प्रिंट आउट करने के बाद अपना एप्लीकेशन आईडी उसको कहाँ भेजना, ऑफलाइन मोड भेज सकते हैं कि प्रति जो है बाद में, इसके बाद समस्त अभिलेखों की प्रति, समस्त अभिलेखों मतलब जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उसकी ज़ेरॉक्स कॉपी सेल्फ अटेस्टेड करके आपको ऑफलाइन मोड के ज़रिए जो भेज सकते हैं। कब तक? 22 जनवरी 2022 से पहले। तो अब देखते हैं अप्लाई कैसे करना। होपफुली समझ आ चुका होगा। इसमें एज क्या होने वाला है, अगर अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961 को फॉलो करती है तो 15 साल से लेकर 24 साल के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। देन बीटेक वालों के लिए 25 साल की एज लिमिट रखी। बाकी बात एज लिमिट जिसमें भी मिलेगी एज रिलैक्सेशन सभी में दी जाएगी, क्योंकि डिक्लेरेशन नहीं गई है। और होपफुली मोस्टफुली कि अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961 को ही फॉलो करेगी, वही एज लिमिट आपकी होगी। अब चलिए बताते हैं फॉर्म कैसे अप्लाई करना है। सबसे पहले जितने भी कैंडिडेट है, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ जितने भी डिप्लोमा बीटेक वाले हैं सबसे पहले M H R D N A T S portal पर रजिस्ट्रेशन करें। इसके जरिए आप अप्लाई नहीं कर सकते बिना। Then ITI वालों के लिए रिक्वेस्टेड है अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करें। चलिए सबसे पहला प्रोसेस मैं ITI कैंडिडेट को दिखा देता हूं कि कैसे इसको जो है वो अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए apprenticeship dot apprenticeship India dot government dot in पे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएँ। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। रजिस्ट्रेशन किया हो कर ली होगी आपने, क्योंकि बिना किए वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं। उसके बाद लॉगिन कर लीजिएगा ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के, देन डैशबोर्ड शो करेगी, तो इसको यहाँ पे कर लेना है। उसके बाद अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी सेक्शन पे आप क्लिक कीजिएगा। देखिए मैं मोबाइल से फिल करके ये सब चीज़ ज़्यादा बताता हूँ ताकि मेरे जितने भी स्टूडेंट्स हैं ना वो मोबाइल से अप्लाई कर पाएँ और उसको ज़्यादा प्रॉब्लम्स ना हो अप्लाई करने के लिए। यहाँ पर सर्च करने में सबसे बड़ा स्टूडेंट को इशू होता है, तो सर्च कैसे करना है मैं आपको दिखा देता हूँ। कुछ नहीं करना है, सर्च बाय एस्टेब्लिशमेंट में आना है और सर्च क्या करना है, 508 आर्मी बेस, याद रखना 508 जो है आर्मी बेस सर्च करना है। और ये चीज़ सबसे पहले अगर आपका सर्च नहीं ले रहा है तो एक काम करो, आप अपने व्हाट्सअप पे जाकर किसी भी कॉन्टैक्ट लिस्ट में अपना लिख लो। सबसे पहले यहाँ पे मैसेज कर लो, मैसेज को लेकर उसके बाद इसको कॉपी कर लेना। कॉपी करने के बाद यहाँ पे डायरेक्टली उसे पेस्ट कर देना। जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैं कॉपी कर रहा हूँ और इसे पेस्ट कर रहा हूँ, तो देख सकते हैं 508 आर्मी बेस्ड यहाँ पर लिखा गया है, डी लिखा गया था, डी जो है वो मेंशन नहीं करना है, इसको चलिए मैं हटा देता हूँ। यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ ताकि आपको दिक्कत ना आए, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट को दिक्कतें आती है। तो यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, इनमें से जिसे भी आप टच करना चाहो उसको यहाँ पे क्लिक करना सिंपली। देन आपको क्या करना है, नीचे आना है और आपको देखना है कि मेरा ट्रेड मिल रहा है कि नहीं। तो आपको दिखाई देगी मैकेनिकल डीजल मिल चुका है, 508 आर्मी बेस वर्कशॉप्स। ये आपको डेट यहाँ पे मेंशन कुछ भी किया होगा, इससे अभी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। वैकेंसी निकल चुकी है, 22 जनवरी से पहले अप्लाई करो। ये डेट दिल्ली तरफ से अपडेट की जाती है, तो होपफुली ये बहुत सारा बहुत ही आ, मतलब है सारा जितने भी प्रोसेस है मतलब बहुत ही स्लो है, तो इसको नज़रअंदाज करें और अपने व्यूज़ अपने ट्रेड वाइज अप्लाई करें। उसके बाद वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक मिलेगी, फिर आपको mechanic motor vehicle, draftsman mechanical मिल जाएगी, ड्राफ्टमैन मैकेनिकल फिर से टर्नर की वैकेंसी है, उसके बाद मैकेनिकल मोटर व्हीकल, देन आपको मैकेनिक डीजल फिर से मिल देखने वाली है। यानी अपना ट्रेड यहाँ पर सिंपली जो ढूंढने ला, मशीनिस्ट की आ चुकी है, ये रही आपकी इलेक्ट्रिशियन भैया, तो इलेक्ट्रिशियन अप्लाई कर लेना। फिटर की आपको मिल जाएगी, जहाँ पर भी दिख रही हो सिंपली अप्लाई करो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। यूपी में ही आपकी बेस दिखने वाली है, सबकी दिखेगी, क्योंकि 508 आर्मी बेस आपकी वहीं पर स्थित है। चलिए अब अप्लाई कैसे करना है, मान लो आप इलेक्ट्रिशियन ट्रेड है आपका, तो यहाँ पर अप्लाई करने के लिए मान लो सबसे पहले व्यू कर लेते हैं भैया कि क्या क्या चीज़ हमको मिलेगी, कहाँ कहाँ अपॉर्चुनिटीज़ होगी। ये टोटली सेंट्रल गवर्नमेंट है, इतना तो पता ही होगा आपको। और छः दिन वर्क होता है, उसके बाद इसे बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं tenth pass with I T I candidates. Then आपको यहाँ पर मिलने वाली है सिक्स मंथ सेवन मंथ की रेलपट होती है, लेकिन आपकी एक साल की होगी। नंबर ऑफ पोस्ट इसमें टोटल सिक्सटी आपको मिल जाएगी यहाँ पर जो देख सकते हैं। लेकिन ये चीज़ अपडेट नहीं है तो बोल देना, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है कि इतना हो। स्टाइपेंड छः हज़ार से सात हज़ार के बीच में होती है, फिक्स्ड है, छः से सात हज़ार ही इसमें मिलती है। जेंडर मेल फीमेल दोनों अप्लाई करें। क्वालिफिकेशन टेंथ बाद I T I यहाँ पर ज़रूर करना। चलिए अपना अपना ट्रेड वाइज देख लेना। अब पता चला कि सर देख लिया अप्लाई कैसे करना था, plus for this opportunity section पे क्लिक करो। इलाहाबाद जो भी लोकेशन आपका शो कर रहा हो, इलाहाबाद, प्रयागराज, जहाँ पर भी अप्लाई कर रहे हैं उसको ओके कर देना। तो बस यही सारा प्रोसेस है, देख सकते हैं अप्लाइड हो चुका है। अब इसका जो है प्रिंट आउट आप निकाल लेना, इस अपने प्रोफाइल का प्रिंट आउट निकाल लेना आपकी जो भी होगी। आ, उसके बाद क्या करना, आपके जितने भी जा रहे हैं इसके डॉक्यूमेंट्स हैं इसको ऑफलाइन मोड में आर्मी बेस्ड भी आपको सेंड कर देना है। और ये ज़रूरी भी नहीं है, जो भी कैंडिडेट चाहते हैं कि मैं नहीं सेंड करना चाहता हूँ तो मत करो, उससे कोई ज़्यादा भी फ़ायदा आपको नहीं मिलेगी। वैसे भी आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए जाना ही होगा, ठीक है। तो आपको लगे कि आप नज़दीक में है तो अप्लाई जाकर अप्लाई कर, मतलब जो है वो सेंड कर दें। बाकी बात आप बिहार से बिलोंग करते हो या अदर स्टेट से बिलोंग करते हो तो ना जाने की भी ज़रूरत नहीं है, जब शॉर्ट लिस्टेड आएगी तो आपको बुला लिया जाएगा। और जितने भी बीटेक और डिप्लोमा होल्डर हैं आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन करोगे, रजिस्ट्रेशन करके देन यहाँ पे अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड एंटर करके और कैप्चा कोड एंटर करके लॉगिन करके एस्टैब्लिशमेंट में सर्च करना। तो अपने ट्रेड वाइज ब्रांचेज वाइज देख लेना, अदरवाइज आपका देख रहा है आप भी सर्च करना 508 आर्मी बेस्ड और निकल रहा है कि आपका ब्रांचेज में वैकेंसीज दिख रहा है तो आप ज़रूर अप्लाई करें। क्या पता यहाँ पर वैकेंसीज की डिमांडेड मैकेनिकल से, फिलहाल मैकेनिकल तो एलिजिबल ही है, अदरवाइज़ आपकी दिख रहे तो करें, क्योंकि मैं साक्षात दिखा नहीं सकता बिकॉज मेरे पास किसी स्टूडेंट का वैलिड आईडी है नहीं और M S I D S I की वैलिड आईडी को ही ओपन करने देता है। तो यही बात है। बाकी बात आपको दिक्कत आ रही है तो आप बेझिझक किसी कैंडिडेट को प्रॉब्लम्स आती है मुझसे कमेंट करें। ज़्यादा इशू हो रहा है तो मुझसे पर्सनली आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। SUCCESS DILIP 24 ये मेरा इंस्टा आईडी है, ध्यान रखना, वहाँ पे कॉन्टैक्ट कर लेना। होपफुली वीडियो इस पर लगी हो, please like share and subscribe करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।